क्या आप जानते हैं जेश्ट महीने के मंदलवार को बड़ा मंदल क्यों कहा जाता है? इसके पीछे ऐसी क्या वज़य है? ये तो आपने सुना होगा कि जेश्ट के महीने में आने वाले सारे मंदलवार बेहत शुभ माने जाते हैं. पर आखिर क्यों? दरसल बड़ा मंदल के तार रामायन से जुड़ते हैं. हिंदू मान्यताओं के अनुसार ये माना जाता है कि त्रेता युग में भगवान श्री राम और हनुमान जी की पहली मुलाकात जेश्ट महीने के मंदलवार को हुई थी. इसलिए जेश्ट महीने में मंगलवार को बड़ा मंगलवार कहा जाता है बतातें इसे बुढ़वा मंगल के नाम से भी जाना जाता है इस दिन बजरनबली का ध्यान और वंदना करने से दुखों का नाश होता है साथ ही बड़ा मंगल पर अगर आप अपनी राशी के हिसाब से दान करें तो इससे बिगड़े काम पूरे होने लगते हैं इसी कड़ी में लोकल 18 ने जोतिशाचार्य पंडित पंकच पाठक से खास बातचीत की उन्होंने बताया कि मनवांचित फल प्रापती के लिए मंगलवार के दिन व्रत रखना चाहिए यहाँ जाने आपकी राशी के अनुसार आपको बड़ा मंगल पर किस चीज का दान देना चाहिए मेश राशी के व्यक्ति को मंगलवार के दिन हनुमान 40 का दान करना चाहिए ऐसा करने से मेश राशी के जातकों के सारे बिगड़े हुए काम बनने लगेंगे व्रिशब राशी के जातक मंगलवार के दिन मोती चूर के लड़ू का दान करें यह शुब साबित होगा अगर आपकी राशी मिथुन है तो मंगलवार के दिन हरीभी सबजियों का दान करें बता दें यह आपके लिए मंगलकारी साबित हो सकता है करक राशी के जातक हनुमान जी को खुश करने के लिए मंगलवार के दिन चावल का दान जरूर करें सिन्ह राशी के व्यक्ति मंगलवार के दिन लाल-लाल सेव का दान करें ऐसा करने से आपके करियर को नया आयाम मिलेगा कन्या राशी के जातकों को मंगलवार के दिन गौ माता को हरा चारा खिलाना चाहिए ये बेहद शुभ माना जाता है तुला राशी के जातकों को हनुमान जी को प्रसंद करने के लिए मंगलवार के दिन छोटी कन्याओं को कपड़े दें व्रिश्चिक राशी के जातकों को बेसन के लड़ू बाटने चाहिए ऐसा करने से हनुमान जी की कृपा बनी रहती है धनु राशी के जातकों को मंगलवार के दिन सडक पर जाते हुए लोगों जल सेवा देनी चाहिए आप चाहे तो गाने के रस भी बाट सकते हैं मकर राशी वाले मंगलवार के दिन लोगों को काली टोपी, छाते और पीने की पानी की बोतल का दान करना करें। कुम्भ राशी की बात करें तो मंगलवार के दिन जरूरत मंद लोगों को चमडे की चपल और जूते का दान करना शुभ माना गया है। मीन राशी के व्यक्ति को हनुमान जी को प्रसंद करने के लिए मंगलवार के दिन चावल और बेसन के लड़ू का दान करना चाहिए.